हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का अपने HDS tutorial पर स्वागत है। इस वीडियो में बताया गया मैथ अगर आपको अच्छी तरीके से सीखना है तो प्लीज इस वीडियो को कहीं पर भी स्किप मत कीजिए। आप वीडियो का स्पीड जितना चाहे बढ़ा सकते हैं, पर स्किप नहीं करना है। क्लियर है? वीडियो के साथ बने रहिए और कहीं पर दिक्कत होगी तो मुझे कमेंट कर दीजिएगा, मैं आपकी प्रॉब्लम सॉल्व करने की पूरी कोशिश करूंगा। तो चलिए हम लोग देखते हैं दूसरा नंबर। पहला नंबर मैंने ऑलरेडी अपलोड कर दिया है, आप वहां मेरे चैनल के प्लेलिस्ट पर आपको मिल जाएगा। अब देखते हैं दूसरा नंबर। देखिए दूसरा नंबर का क्वेश्चन है, निम्नलिखित प्रश्नों का कुल राशि, ठीक ना, मिश्र धन तथा चक्रवृद्धि ब्याज दूसरी विधि सूत्र का उपयोग से द्वारा ज्ञात करें। मतलब यहाँ पर सूत्र का प्रयोग करते हुए, क्लियर है ना, सूत्र का उपयोग करते हुए चक्रवृद्धि ब्याज ज्ञात करना है और मिश्र धन भी ज्ञात करना है। क्लियर है? तो चलिए देखते हैं पहला नंबर। पहला नंबर है 2400 का दो वर्ष के लिए 20% वार्षिक दर से वार्षिक रूप में संयोजित होने पर। क्लियर है? हम लोग को क्या ज्ञात करना है? पहला तो कुल राशि जिसको मिश्र धन कहते हैं ये ज्ञात करना है, और दूसरा ज्ञात करना है चक्रवृद्धि ब्याज। क्लियर है? हम लोग दो चीज ज्ञात करेंगे। तो सबसे पहले देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है सूत्र का प्रयोग करके। तो चलिए हम लोग सूत्र लिखते हैं सबसे पहले, और सूत्र से पहले जो यहाँ पर दिया हुआ है उसको लिखते हैं गिवन। मतलब यहाँ पर सबसे पहले हम लोग लिखेंगे मूलधन। मूलधन, मूलधन को प्रिंसिपल बोलते हैं, पी। क्लियर है? बराबर कितना दिया हुआ है देखिए 2400, ये है हमारा मूलधन। क्लियर है? और दर, दर देखिए जिसको रेट बोलते हैं इंग्लिश में, आर कहते हैं, रेट कितना है 20%, 20%। क्लियर है? और देखिए वर्ष की संख्या कितना वर्ष, दो वर्ष। क्लियर है? तो यहाँ पर समय लिखते हैं हम लोग, समय या फिर वर्ष की संख्या, वर्ष की संख्या बराबर। क्लियर है? इसको एन से डिनोट करते हैं। वर्ष की संख्या कितना है देखिए दो वर्ष के लिए, तो इसको लिखेंगे हम लोग दो वर्ष। क्लियर है? अब हम लोग चलिए फॉर्मूला बनाते हैं। फॉर्मूला बनाते नहीं है, फॉर्मूला लिखते हैं। क्लियर है? फॉर्मूला मिश्र धन, मिश्र धन बराबर फॉर्मूला होता है मूल धन गुना एक जोड़ दर बटे सौ का होल स्क्वायर, मतलब होल एन। क्लियर है? ये घात है, एन है।
अब चलिए इसको हम लोग सोल्व करते हैं। सबसे पहले देखिए मूलधन वैल्यू रखेंगे, मूलधन कितना दिया हुआ है दो सौ सॉरी दो हजार चार सौ, क्लियर है, दो हजार चार सौ दिया हुआ है मूलधन। देखिए मूलधन दो हजार चार सौ, फिर गुना है तो गुना लिखेंगे हम लोग। उसके बाद देखिए यहाँ पर ब्रैकेट के बाद एक है, एक लिखेंगे, फिर जोड़ है, जोड़ लिखेंगे, दर, दर कितना दिया हुआ है देखिए यहाँ पर बीस प्रतिशत, इसको लिखेंगे बीस बटे एक सौ, ब्रैकेट बंद। फिर देखिए एन, एन मतलब क्या है, देखिए यहाँ पर वर्ष की संख्या, वर्ष की संख्या कितना है दो, तो इसको यहाँ पर दो लिख देंगे। क्लियर है? कहीं पर दिक्कत होगी तो कमेंट कर दीजिएगा, मैं आपको फिर से एक बार आ, जो डाउट वीडियो होता है उसमें क्लियर कर दूंगा। इसको हम लोग अभी सोल्व करेंगे। देखिए यहाँ पर सबसे पहले लिख देते हैं दो हजार, अब इसको सोल्व करेंगे, ब्रैकेट लगा देते हैं। उसके बाद देखिए इसके नीचे क्या है, एक है, क्लियर है, एक बटे एक है और बीस बटे सौ है। तो क्या करेंगे हम लोग, सबसे पहले जीरो जीरो को काट देते हैं, जीरो जीरो कट गया, क्लियर है। यहाँ पर बच गया दो और दस, तो यहाँ पर एक और दस का एलसीएम कितना होता है दस, क्लियर है। फिर एक का पहाड़ा बोलेंगे क्या बारे में दस आएगा, तो एक दहाई दस होता है, दस को इस एक से गुना कर देंगे, दस का दस हो जाएगा। फिर जोड़ है जोड़, यहाँ पर भिन्न का जोड़ है, क्लियर है ना, भिन्न का जोड़। देखिए एक बटे एक जोड़ बीस बटे एक सौ, यहाँ पर जीरो जीरो तो कट गया, तो बच गया हमारे पास एक बटे एक जोड़ दो बटे दस। इसको सोल्व कर रहे हैं फिलहाल हम लोग यहाँ पर, क्लियर है। तो देखिए अब दस का पढ़ा बोलेंगे क्या बार में दस आएगा, तो एक बार में तो एक को दो से गुना करेंगे तो दो हो जाएगा। उसके बाद देखिए स्क्वायर है, स्क्वायर लिख देते हैं। फिर इसको हम लोग फिर से सोल्व करेंगे अभी दो हजार चार सौ गुना, देखिए दस और दो दोनों को जोड़ देंगे तो बारह हो जाएगा, बारह बटे दस, क्लियर है, बारह बटे दस, ब्रैकेट बंद, फिर स्क्वायर। फिर देखिए हम लोग अभी क्या करेंगे, बहुत ही आसान है, दो हजार चार सौ उसके बाद गुना देंगे, फिर इसको काट देंगे दो से, क्लियर है, दो छक बारह, दो पच्चे दस, क्लियर है ना, कट गया ये, क्या बचा ऊपर छह बटे पांच और इसका स्क्वायर है, स्क्वायर को लिख देंगे। अब नीचे देखिए सॉल्व करते हैं, चार दो हजार चार सौ गुना, देखिए छह बटे पांच दो बार है तो लिखेंगे छह बटे पांच गुना छह बटे पांच, स्क्वायर रहता है। देखिए हम लोग दो का स्क्वायर रहता है तो कैसे लिखते हैं, दो गुना दो लिखते हैं ना, तो उस, उसी तरीके से यहाँ पर छह बटे पांच का होल स्क्वायर है तो छह बटे पांच दो बार लिखेंगे। अब इसको हम लोग सोल्व करते हैं, सोल्व करेंगे तो चलिए सोल्व करते हैं, कटेगा तो काट देते हैं, पांच का पांच, फिर यहाँ पर पांच चौके बीस, चार बच गया चालीस हो गया, पांच अट्ठे चालीस, एक जीरो बच गया, जीरो को लिख देंगे। फिर पांच है, कटेगा, काट देते हैं, पांच एका पांच, उसके बाद यहाँ पर पांच नवा पैंतालीस, पैंतालीस कैंसिल हो गया अड़तालीस में, तो तीन बच गया, तीन इधर गया तो तीस हो गया, पाँच छह तीस। क्लियर है? आप लोग काटने तो जानते होंगे, आप काट लीजिएगा। उसके बाद देखिए nine six into six into six, clear है? इसको हम लोग गुना करते हैं, छियानबे छियानबे गुना छत्तीस, छह छह छत्तीस हो गया ना, क्लियर है? अब हम लोग छियानबे को छत्तीस से गुना करेंगे तो हमारे पास आ जाएगा तीन हजार चार सौ छप्पन रुपया। क्लियर है? तीन हजार चार सौ छप्पन रुपया। तो ये हो गया हमारा एक आंसर। मिश्र धन निकालना था, देखिए यहाँ पर मिश्र धन निकालना था और चक्रवृद्धि ब्याज। मिश्र धन हम लोग का निकल चुका है, <coughs> अब निकालेंगे हम लोग चक्रवृद्धि ब्याज। क्लियर है? तो देखिए चक्रवृद्धि ब्याज का फॉर्मूला क्या होता है, चक्रवृद्धि ब्याज बराबर मिश्र धन माइनस मूल धन। क्लियर है? इसको याद कर लेना है। चक्रवृद्धि ब्याज बराबर मिश्र धन माइनस मूलधन। अब देखिए मिश्र धन कितना है, यहां पर भी निकाले हम लोग मिश्र धन तीन हजार चार सौ छप्पन माइनस मूलधन। मूलधन कितना दिया हुआ है, देखिए यहाँ पर मूलधन हम लोग का दो हजार चार सौ दिया हुआ है, तो इसको लिखेंगे यहाँ पर दो हजार चार सौ। क्लियर है? अब इसको हम लोग सॉल्व करते हैं, माइनस कर देंगे तो हमारे पास बच जाएगा एक हजार छप्पन रुपया। क्लियर है? तो ये भी दूसरा आंसर हो गया हमारा। पहला आंसर यहाँ पर है, देखिए तीन हजार चार सौ छप्पन, ये है हमारा मिश्र धन और हमारा चक्रवृद्धि ब्याज है एक हजार छप्पन रुपया। क्लियर है? तो ये दोनों हमारा आंसर हो गया। अब चलिए बढ़ते हैं हम लोग सेकंड नंबर की ओर। सेकंड नंबर का क्वेश्चन देखिए, आठ हजार का तीन वर्ष के लिए पांच प्रतिशत वार्षिक दर से वार्षिक रूप में संयोजित होने पर। क्लियर है? तो सबसे पहले इसमें जो दिया है उसको लिखते हैं। देखिए यहाँ पर दिया हुआ है हमारा मूलधन दिया हुआ है ना, इसको लिखेंगे मूल धन। क्लियर है? जिसको इंग्लिश में हम लोग प्रिंसिपल बोलते हैं, पी से लिखते हैं। कितना दिया हुआ है? आठ हजार रुपया। उसके बाद दिया हुआ है देखिए यहाँ पर दर, दर दिया हुआ है, दर कितना, दर रेट, रेट को आर से लिखते हैं। दर दिया हुआ है देखिए पांच प्रतिशत के दर से। क्लियर है? फिर देखिए समय, समय दिया हुआ है तीन वर्ष, तो यहाँ पे लिखेंगे वर्ष की संख्या या समय, डायरेक्ट लिख देते हैं समय, इसको एन से लिखते हैं, ठीक ना, बराबर कितना है तीन वर्ष, तीन वर्ष। क्लियर है? <coughs> अब हम लोग फॉर्मूला लिखते हैं। हम लोग को क्या निकालना है, पहला मिश्र धन, यहाँ पर देखिए मिश्र धन निकालना है और दूसरा निकालना है हम लोग को चक्रवृद्धि ब्याज, चक्रवृद्धि ब्याज। क्लियर है, ये दो चीज निकालना है। तो चलिए मिश्र धन का फॉर्मूला लिखते हैं। यहाँ पर हम लोग मिश्र धन बराबर मूल धन जोड़, यहाँ पर गुना, मिश्र धन गुना एक जोड़ दर बटे एक सौ। क्लियर है, यहाँ पर गुना होता है, इसको ध्यान देना है, ये गुना है। क्लियर है ना। अब चलिए हम लोग इसको सॉल्व करते हैं। यहाँ पर पूरा घात में कितना रहता है एन, तो इसको एन लिख देंगे। अब हम लोग मान रखेंगे यहाँ पर, देखिए मूलधन, मूलधन कितना दिया हुआ है यहाँ पर देखिए आठ हजार, आठ हजार गुना, गुना है, गुना लिख दिया, ब्रैकेट है, ब्रैकेट लिखेंगे, एक एक उतार दिया, फिर प्लस है, प्लस लिख दिया, दर, दर कितना दिया हुआ है देखिए पांच प्रतिशत, पांच बट्टे एक सौ, तो फॉर्मूला में ही एक सौ लिख देंगे। फिर एन, एन का मान कितना है तीन है, <coughs> क्लियर है, तो तीन लिख देंगे। अब इसको हम लोग सॉल्व करते हैं। सबसे पहले दोनों को काट लेते हैं, कटेगा पांच एक पांच, पांच दूना दस, और यहाँ पर जीरो है तो बीस हो गया। अब इसको हम लोग फिर से साफ साफ लिखते हैं एक बार, आठ हजार गुना एक जोड़ एक बटे बीस, देखिए यहाँ पर एक और यहाँ पर बीस बचा था, और घात में कितना है तीन है, तो इसको तीन लिख देंगे। क्लियर है, <coughs> I hope clear हो रहा है। अब इसको हम लोग सॉल्व करते हैं। चलिए यहाँ पर भी फिर से भिन्न का जोड़ बन गया है, क्लियर है ना, एक बट्टे एक यहाँ पर छिपा हुआ है। तो देखिए बीस और एक का एलसीएम निकालेंगे और भिन्न का जोड़ करेंगे। यहाँ पर आठ हजार गुना भिन्न का जोड़ करेंगे, यहाँ पर एलसीएम हो जाएगा बीस, फिर एक का पढ़ा बोलेंगे क्या बार में बीस आता है, तो बीस बार में बीस को एक से गुना करेंगे तो यहाँ पर बीस जोड़, उसके बाद देखिए बीस का पढ़ा क्या बार में बीस आता है, तो एक बार में एक को एक से गुना करेंगे तो एक हो जाएगा। ऊपर देखिए घात में कितना है तीन है, तीन लिख दिए। अब इसको हम लोग सॉल्व करते हैं। यहाँ पर आठ हजार लिखेंगे सबसे पहले, आठ हजार गुना बीस में हम लोग एक जोड़ेंगे तो हो जाएगा इक्कीस बटे नीचे बीस है। फिर यहाँ पर देखिए कितना घात है तीन, तो यहाँ पर लिखेंगे तीन। अब देखिए हम लोग यहाँ पर इक्कीस बटे बीस को तीन बार लिखेंगे गुना देकर, इसको बनाते हैं हम लोग आठ हजार गुना, देखिए इक्कीस बटे बीस गुना इक्कीस बटे बीस गुना इक्कीस बटे बीस, यहाँ पर तीन है, क्लियर है ना, तीन है इसलिए तीन बार लिखेंगे। अब चलिए इसको सॉल्व करते हैं। देखिए एक जीरो एक जीरो कट गया, फिर एक जीरो एक जीरो फिर से कट गया, फिर एक जीरो एक जीरो फिर से कट गया। अब इसको सॉल्व करते हैं हम लोग, यहाँ पर आठ है गुना यहाँ पर इक्कीस गुना, अब इक्कीस इक्कीस को गुना करेंगे तो कितना हो जाएगा चार सौ इकतालीस, क्लियर है। फिर बटे यहाँ पर देखिए दो दूनी चार दूनी आठ, आठ लिखते हैं, फिर ये वाला आठ और ये वाला आठ कट जाएगा, क्लियर है। फिर अभी हम लोग गुना करेंगे इक्कीस और चार सौ इकतालीस को। इक्कीस और चार सौ इकतालीस को गुना करने से नौ हजार दो सौ इकसठ रुपया इतना होता है, क्लियर है। तो हमारा देखिए मिश्र धन निकाल चुके हैं नौ हजार दो सौ इकसठ रुपया। तो पहला आंसर तो ये हो गया। फिर दूसरा देखिए हम लोग को क्या निकालना है, चक्रवृद्धि ब्याज। चक्रवृद्धि ब्याज, क्लियर है, चक्रवृद्धि ब्याज निकालना है। इसका फॉर्मूला क्या होता है, मिश्र धन माइनस मूल धन। अब देखिए मिश्र धन, मिश्र धन कितना दिया हुआ है, अभी अभी निकाले हम लोग नौ हजार दो सौ इकसठ रुपया। फिर मूलधन, मूलधन देखिए यहाँ पर मूलधन कितना दिया हुआ है आठ हजार, क्लियर है। तो लिखेंगे यहाँ पर हम लोग आठ हजार, फिर माइनस कर देंगे नौ हजार दो सौ इकसठ में आठ हजार माइनस करेंगे तो हमारे पास बचेगा एक हजार दो सौ इकसठ रुपया, क्लियर है। तो ये हो गया हमारा आंसर। पहला आंसर यहाँ पर नौ हजार दो सौ इकसठ, दूसरा एक हजार दो सौ इकसठ रुपया, ये भी हो गया आंसर, क्लियर है। I hope आपको समझ में आ गया होगा। अब लोग बढ़ते हैं तीसरे नंबर की। अब देखिए तीन नंबर का क्वेश्चन, तीसरा नंबर का क्वेश्चन देखिए, एक हजार का अठारह महीने के लिए दस प्रतिशत वार्षिक दर से जब ब्याज अर्धवार्षिक संयोजित होता है, क्लियर है। ये क्वेश्चन थोड़ा सा पहला और दूसरा से अलग है, क्योंकि देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है अर्धवार्षिक संयोजित होता है, क्लियर है ना। तो फॉर्मूला में थोड़ा सा चेंज आ जाएगा। सबसे पहले जो दिया हुआ है उसको लिखते हैं। देखिए मूलधन, मूलधन प्रिंसिपल पी, क्लियर है, दिया हुआ है देखिए कितना एक हजार रुपया। उसके बाद देखिए दर मतलब रेट दिया हुआ है कितना दस प्रतिशत, क्लियर है। फिर वर्ष की संख्या या फिर समय लिखते हैं, पहले समय, इसको एन से लिखते हैं, कितना दिया हुआ है देखिए समय दिया हुआ है अठारह महीना, अठारह माह। लेकिन जब भी हम लोग ब्याज मूलधन ये सबसे मैथ बनाते हैं तो समय जो है हमेशा वर्ष में रहना चाहिए, क्लियर है, साल में रहना चाहिए। यहाँ पर माह दिया हुआ है तो देखिए एक साल में या एक वर्ष में कितना महीना होता है, बारह महीना, क्लियर है। तो हम लोग क्या करेंगे, अठारह माह को बारह से भाग दे देंगे, अठारह बटे बारह, ये हो गया वर्ष, क्लियर है। इसको सोल्व करेंगे तो काट देते हैं छह से, छह दूनी बारह, छह तिया अठारह, तो तीन बटे दो वर्ष आ गया, क्लियर है। अब हम लोग फॉर्मूला लिखते हैं, मिश्र धन बराबर, फॉर्मूला हम लोग पहले लिख चुके हैं, मूलधन गुना एक जोड़ दर बटे एक सौ गुना एन। लेकिन यहाँ पर ध्यान दीजिए, थोड़ा सा ध्यान दीजिए, यहाँ पर क्या दिया हुआ है, यहाँ पर अर्धवार्षिक, तो यहाँ पर एन ना होकर टू एन हो जाएगा और यहाँ पर एक सौ ना होकर दो सौ हो जाएगा। बस यही अंतर है। जब अर्धवार्षिक होता है तो क्या होता है, साल में दो बार संयोजित होता है ब्याज, क्लियर है, साल में दो बार, इसलिए दो से गुना करेंगे एन को, और यहाँ पर एक सौ ना लिखकर दो सौ लिखेंगे। बस यहीं पर थोड़ा सा बदलाव होता है जब अर्धवार्षिक होता है उस टाइम के लिए, क्लियर है ना। तो चलिए अब हम लोग इसको सोल्व करते हैं। मान बैठाते हैं हम लोग, यहाँ पर वैल्यू रखते हैं। मूलधन कितना दिया हुआ है, एक हजार, एक हजार गुना यहाँ पर देखिए ब्रैकेट एक जोड़ दर कितना दिया हुआ है, दस प्रतिशत बटे दो सौ, ब्रैकेट बंद, फिर दो गुना एन, दो और एन के बीच में गुना साइन है, क्लियर है ना। दो गुना एन का मान कितना है, तीन बट्टे दो, तीन बट्टे दो, क्लियर है। अब इसको हम लोग सोल्व करते हैं, यहाँ पर एक हजार उतर जाएगा नीचे, फिर गुना है गुना, यहाँ पर जीरो और जीरो कट जाएगा, क्लियर है। तो इसके नीचे एक है, क्लियर ना, एक छिपा हुआ रहता है। अब देखिए बीस और एक का एलसीएम कितना हो जाएगा, बीस हो जाएगा, पर ब्रैकेट बंद कर देते हैं। अब देखिए एक का पढ़ा बोलेंगे क्या बार में बीस आता है, तो बीस बार में बीस को एक से गुना करेंगे तो बीस हो जाएगा, जोड़ ये वाला जोड़ है, क्लियर है, ये वाला जोड़ यहाँ आ गया। अब देखिए बीस का पढ़ा बोलेंगे क्या बार में बीस आता है, एक बार में एक को एक से गुना करेंगे तो एक हो जाएगा। इतना सोल्व हो गया, भिन्न का जोड़ हम लोग कर लिए। अब देखिए ये दो और ये दो कट जाएगा तो बचेगा तीन बस, क्लियर है, तीन बच गया। अब इसको हम लोग फिर से सोल्व करते हैं। देखिए एक हजार गुना बीस में एक जोड़ेंगे इक्कीस हो जाएगा बटे बीस, ब्रैकेट, फिर घात कितना है तीन, पावर तीन, क्लियर है, पावर तीन लिख लिए। अब इसको सोल्व करेंगे हम लोग। देखिए पावर कितना है तीन है, तो इक्कीस बटे बीस को तीन बार लिखेंगे यहाँ पर हम लोग, एक हजार गुना देखिए इक्कीस बटे बीस गुना इक्कीस बटे बीस गुना इक्कीस बटे बीस, क्लियर है। अब इसको सोल्व करेंगे, देखिए एक जीरो ये जीरो कट जाएगा, ये जीरो ये जीरो कट जाएगा, फिर ये जीरो ये जीरो कट जाएगा, क्लियर है। अब यहाँ पर बच गया है हमारे पास, देखिए इक्कीस गुना इक्कीस गुना इक्कीस, फिर दो गुना दो गुना दो बटे में दो गुना दो गुना दो है, क्लियर है। अब इसको सोल्व करते हैं, इक्कीस को इक्कीस से गुना करेंगे तो चार सौ इकतालीस होता है, गुना इक्कीस बटे दो दूनी चार, चार दूना आठ, आठ हो जाएगा। अब चलिए इसको सोल्व करते हैं हम लोग। चार सौ इकतालीस को इक्कीस से गुना करेंगे तो हमारे पास आ जाएगा नौ हजार दो सौ इकसठ, क्लियर है, बटे नीचे आठ है। अब इसको हम लोग आठ से भाग दे देते हैं, फिर यहाँ पर लिख देंगे, यहाँ पर भाग देते हैं। चलिए देखिए आठ से भाग देना है किसको, नौ हजार दो सौ इकसठ को।
आठ का आठ, एक बच गया, यहाँ पर बारह हो गया, फिर आठ का आठ, उसके बाद यहाँ पर बच जाएगा चार, फिर यहाँ पर छह है, आठ पच्चे चालीस, आठ पच्चे चालीस हो गया, उसके बाद यहाँ पर चालीस माइनस करेंगे तो छह बचेगा, क्लियर है। फिर देखिए यहाँ पर एक है ना, एक को फिर से उतारेंगे तो आठ सत्ते छप्पन, फिर यहाँ पर बच जाएगा हमारे पास पांच, क्लियर है। फिर यहाँ पर देखिए अब तो कुछ नहीं बचा है, पॉइंट लगाएंगे फिर जीरो लगाएंगे, फिर आठ का पढ़ा बोलेंगे कई बार में पचास आता है तो आठ छक अड़तालीस, फिर यहाँ पर दो बच गया, फिर जीरो लगाएंगे, आठ दूना सोलह, हम लोग दो लिख सकते हैं, आठ दूना सोलह, तो फिर चार आ गया, आठ पच्चे, फिर यहाँ पर आठ पच्चे चालीस, क्लियर है। तो हमारे पास बेसिकली आ गया है, ये देखिए ये रफ है, इतना से इधर वाला रफ है, क्लियर है ना। तो एक हजार एक सौ संतावन पॉइंट छह दो पांच इतना आ गया है, इसको लिखेंगे यहाँ पर एक हजार एक सौ संतावन पॉइंट छह दो पांच, क्लियर है। इतना रुपया आया है हमारा, क्या है ये देखिए मिश्र धन है, क्लियर है ना। मिश्र धन हम लोग निकाल चुके हैं एक हजार एक सौ संतावन पॉइंट छह दो पांच। अब निकालेंगे हम लोग यहाँ पर चक्रवृद्धि ब्याज, चक्रवृद्धि ब्याज, क्लियर है ना। चक्रवृद्धि ब्याज निकालेंगे। चक्रवृद्धि ब्याज का फॉर्मूला क्या होता है, मिश्र धन, देखिएगा स्पेलिंग राइटिंग सब, मूलधन, मूलधन, क्लियर है। अब इसका हम लोग लिखते हैं नीचे बराबर मिश्र धन, अभी निकाले हम लोग एक हजार एक सौ संतावन दशमलव छह दो पांच, क्लियर है, माइनस मूलधन कितना है हमारा, मूलधन देखिए प्रश्न में दिया हुआ था, मूलधन हम लोग के पास है एक हजार, तो हम लोग एक हजार इसमें घटा देंगे, क्लियर है। एक हजार घटाने से कितना बचेगा, एक सौ संतावन पॉइंट छह दो पांच इतना रुपया, क्लियर है। उसके बाद हम लोग देखते हैं अभी फोर नंबर। अब देखिए फोर नंबर, फोर नंबर का क्वेश्चन है, बीस हजार का एक वर्ष के लिए दस प्रतिशत वार्षिक दर से जब ब्याज तिमाही संयोजित होता है, क्लियर है। यहाँ पर देखिए तिमाही लिखा हुआ है, तिमाही संयोजित होता है, तो हम लोग को ज्ञात करना है मिश्र धन और चक्रवृद्धि ब्याज, क्लियर है। सबसे पहले लिखते हैं यहाँ पर जो दिया हुआ है, देखिए बीस हजार मूलधन दिया हुआ है, मूल धन बराबर बीस हजार, रुपया। क्लियर है? उसके बाद देखिए क्या दिया हुआ है, दर, रेट जिसको बोलते हैं हम लोग, कितना दिया हुआ है देखिए दस प्रतिशत। फिर समय, ठीक ना, या फिर वर्ष की संख्या लिख सकते हैं इसको हम लोग, वर्ष की संख्या बराबर एक, कितना दिया हुआ है देखिए एक वर्ष के लिए, तो एक लिखेंगे। अब हम लोग फॉर्मूला लिखते हैं मिश्र धन का, मिश्र धन बराबर मूल धन गुना एक जोड़ दर बटे बटे यहाँ पर देखिए एक सौ होता है, क्लियर है ना, एक सौ, लेकिन यहाँ अभी एक सौ लिखे रहते हैं, क्लियर है, एक सौ भी लिखे रहते हैं, इसको फिर मैं सुधारूंगा, क्लियर है। फिर ऊपर क्या लिखते हैं हम लोग, एन लिखते हैं। जब हम लोग क्या करते हैं, ब्याज वार्षिक संयोजित होता है तब, और जब छमाही संयोजित होता है तो क्या करते थे यहाँ पर, जिसे तीसरा नंबर भी किए थे ना हम लोग, यहाँ पर दो गुना एन लिखे थे और यहाँ दो लिखे थे, क्लियर है, दो सौ। तो यहाँ पर देखिए तिमाही बोला गया है, तिमाही मतलब हर एक तीन माह में, एक दो तीन, तीन माह में, फिर एक दो तीन, फिर से तीन माह में, एक दो तीन, फिर से तीन माह में, एक दो तीन, फिर से तीन माह में, क्लियर है ना। तो देखिए साल में कितना महीना होता है, बारह महीना, और अगर हर तीन महीना में ब्याज लिया जाए तो कितना बार होगा एक साल में, चार बार ना। अगर इसको हम लोग तीन से भाग दे देंगे तो चार बचेगा, मतलब एक साल में चार बार ब्याज लिया जाएगा, हर एक तीन महीना में लिया जाएगा, क्लियर है ना। हर एक तीन महीना में लिया जाएगा तो साल में चार बार ब्याज लिया जाएगा। ये इसको ध्यान से एकदम देखिए, जब छमाही होता है तो साल में दो बार ब्याज लिया जाता है, क्लियर है ना, दो बार। लेकिन जब तिमाही होता है तो साल में चार बार ब्याज लिया जाता है। तो यहाँ पर क्या करेंगे हम लोग, चार एन और यहाँ पर चार सौ हो जाएगा, क्लियर है। इसको अच्छी तरीके से ध्यान दीजिए, जब यहाँ पर वार्षिक होता है, जिसे एक नंबर बनाया था तो उसमें एन और यहाँ पर एक सौ, क्लियर है। यहाँ पर जब छमाही होगा, क्लियर है, छमाही होगा तो यहाँ पर दो होगा, क्योंकि छमाही होगा तो साल में दो बार ब्याज लिया जाएगा। लेकिन यहाँ पर देखिए कितना है, तिमाही है, मतलब चार बार ब्याज लिया जाएगा, इसीलिए यहाँ पर चार एन होगा और नीचे एक सौ या दो सौ ना होकर चार सौ होगा, क्योंकि हम लोग चार लिखे इसलिए यहाँ पर भी चार सौ होगा, क्लियर है। ये एकदम मिड पॉइंट है, क्लियर है ना, यही टर्निंग पॉइंट है। अगर इसको मिस्टेक कीजिएगा तो फिर मैथ गलत हो जाएगा, क्लियर है। तो चलिए अब हम लोग मान रखते हैं यहाँ पर। देखिए मूलधन बीस हजार दिया हुआ, बीस हजार मैंने लिख लिया है, फिर ब्रैकेट है, फिर एक, फिर जोड़, फिर दर, दर कितना दिया हुआ है, दस प्रतिशत दिया हुआ है, दस प्रतिशत लिख लिया। फिर देखिए नीचे कितना है, बटे चार सौ, चार सौ है, फिर चार के लिए चार गुना है यहाँ पर, तो गुना, फिर एन के लिए एन कितना है, एक है ना, एक वर्ष है, वर्ष की संख्या एक है या एक वर्ष है, तो यहाँ पर एक लिख दिए, क्लियर है। अब इसमें हम लोग सॉल्व करते हैं, तो चलिए यहाँ पर हो जाएगा बीस हजार गुना यहाँ पर ये जीरो ये जीरो कट जाएगा, क्लियर है। अब देखिए यहाँ पर बच गया है एक बटे चालीस और इधर जोड़ एक है, इसको हम लोग भिन्न का जोड़ करेंगे। यहाँ पर देखिए फिर से बटे एक तो छिपा हुआ रहता है। अब देखिए यहाँ पर चालीस और एक का एलसीएम कितना हो जाएगा, चालीस हो जाएगा। उसके बाद एक का पढ़ा बोलेंगे के बार में चालीस आता है <clears throat> तो आता है चालीस बार में, चालीस को एक से गुना करेंगे तो चालीस हो जाएगा। उसके बाद देखिए जोड़ है, जोड़ लगाएंगे, फिर यहाँ पर एक है, एक और यहाँ पर देखिए चालीस है, तो चालीस का पढ़ा बोलेंगे के बार में चालीस आएगा, एक बार में एक को एक से गुना कर देंगे तो एक हो जाएगा। यहाँ पर भिन्न का जोड़ बस है और कुछ नहीं है, अगर आपको भिन्न का जोड़ आता है तो कोई दिक्कत ही नहीं होगा। फिर देखिए यहाँ पर चार का चार, क्लियर है। अब इसको हम लोग सोल्व करते हैं आगे। देखिए यहाँ पर बीस हजार है, बीस हजार, फिर यहाँ पर गुना, फिर यहाँ पर चालीस में एक जोड़ेंगे तो कितना होगा, इकतालीस बटे चालीस, क्लियर है। नीचे चालीस है तो चालीस। अब देखिए घात कितना है, चार है, तो हम लोग पावर चार लिख देंगे। अब इसको सॉल्व करते हैं। अभी कितना होगा देखिए इकतालीस बटे चालीस को हम लोग चार बार लिखेंगे गुना गुना करके, बीस हजार गुना देखिए इकतालीस बटे चालीस गुना, क्लियर है, गुना इकतालीस बटे चालीस गुना इकतालीस बटे चालीस, क्लियर है। एक दो तीन और एक बार लिखेंगे गुना इकतालीस बटे चालीस, क्लियर है। चार है इसलिए एक दो तीन चार बार लिखेंगे। अब देखिए ये जीरो कट जाएगा इसके साथ, ये जीरो कट जाएगा इसके साथ, ये जीरो फिर इसके साथ कट जाएगा, फिर ये जीरो इसके साथ कट जाएगा, क्लियर है। अब हम लोग के पास क्या बच गया देखिए इकतालीस गुना इकतालीस गुना इकतालीस गुना इकतालीस, हम लोग सबको गुना कर देते हैं। इकतालीस को इकतालीस से गुना करेंगे, फिर इकतालीस से गुना करेंगे, फिर इकतालीस से, टोटल देखिए हो जाएगा अट्ठाईस लाख पच्चीस हजार सात सौ इकसठ, क्लियर है। बस इकतालीस गुना इकतालीस गुना इकतालीस गुना इकतालीस को गुना करने से फिर बटे देखिए यहाँ पर चार चौके सोलह, क्लियर है, फिर सोलह चौके चौसठ, क्लियर है। और फिर चौसठ को हम लोग चार से गुना करते हैं, देखिए चौसठ गुना चार कितना हो जाएगा, चार चौके सोलह, हाथ में चार छह चौबीस और एक पच्चीस, तो हो गया इतना दो सौ छप्पन, दो सौ छप्पन। फिर यहाँ पर देखिए दो है ना, गुना है, गुना दो, थोड़ा सा मैंने पहले इकतालीस को लिखा, फिर चार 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 गुना किया चार बार तो दो सौ छप्पन हो गया, बट्टे लगाया क्योंकि यहाँ पर देखिए सब में बट्टे है, फिर दो, यहाँ पर दो, फिर बीच में गुना है तो गुना, क्लियर है। अब इसको सॉल्व करते हैं हम लोग। देखिए हम लोग सबसे पहले क्या करेंगे, दो को अट्ठाईस लाख पच्चीस हजार सात सौ इकसठ से गुना करते हैं। तो चलिए देखिए दो एका दो हो जाएगा, दो छक बारह, हाथ में एक, दो सत्ते चौदह और एक पंद्रह, दो पच्चे दस और एक ग्यारह, दो दूना चार और एक पांच, दो अठे सोलह, हाथ में एक, दो दूनी चार और एक पांच बटे दो सौ छप्पन। क्लियर है? अब इसको हम लोग भाग दे देंगे। क्लियर है ना? इसको भाग देंगे तो काफी लंबा चला जाएगा वीडियो, इसीलिए मैं इसे संक्षिप्त में लिख दे रहा हूं। देखिए इसको जब आप भाग दीजिएगा तो बचेगा बाईस हजार छिहत्तर दशमलव दो पांच। क्लियर है? तो इतना रुपया हो गया हमारा मिश्र धन। क्लियर है ना? मिश्र धन हम लोग निकाल चुके हैं, ये आंसर हो गया। क्लियर है? इसके आप लोग रफ में कर लीजिएगा, प्रैक्टिस कर लीजिएगा एग्जाम के लिए, और अगर चाहे तो कैलकुलेटर यूज कर सकते हैं आप लोग। क्लियर है? प्रैक्टिस समय, एग्जाम में नहीं करना है यूज। क्लियर है? क्लास में भी नहीं करना है, जब आप घर में रहे तब कैलकुलेटर यूज कर सकते हैं। अब चलिए हम लोग सेकेंड निकाले हम लोग को चक्र वृद्धि ब्याज। चक्रवृद्धि ब्याज निकालना है ना, तो चक्रवृद्धि ब्याज का फॉर्मूला होता है मिश्र धन माइनस मूल धन बराबर। देखिए मिश्र धन, मिश्र धन अभी भी निकाले हम लोग बाईस हजार छिहत्तर दशमलव दो पांच, तो बाईस हजार छिहत्तर छिहत्तर दशमलव दो पांच भागा, सॉरी माइनस, माइनस क्लियर है ना, माइनस कितना है हमारे पास मूलधन, मूलधन है बीस हजार रुपया। क्लियर है? इसको हम लोग माइनस कर देंगे तो हमारे पास बच जाएगा, देखिए बाईस हजार में हम लोग को बीस हजार माइनस करना है एक्चुअल में, ठीक ना। ये छिहत्तर को लिखेंगे तो यहाँ पर बच जाएगा दो हजार छिहत्तर दशमलव दो पांच। क्लियर है? दो हजार छिहत्तर पॉइंट दो पांच इतना रुपया, ये हो गया हमारा आंसर चक्रवृद्धि ब्याज। क्लियर है? देखिए फाइव नंबर का क्वेश्चन, फाइव नंबर का क्वेश्चन है तीन हजार का ढाई वर्ष। क्लियर है? दो पूर्णांक एक बटे दो मतलब ढाई वर्ष है। ढाई वर्ष के लिए पांच प्रतिशत वार्षिक दर से जब ब्याज वार्षिक संयोजित होता है, क्लियर है, तब इसको भी यहाँ पर भी हम लोग को निकालना है। सबसे पहला तो मिश्र धन निकालना है, दूसरा निकालना है चक्रवृद्धि ब्याज। क्लियर है? तो जो दिया हुआ है सबसे पहले उसको लिखते हैं यहाँ पर मूलधन, मूल धन, मूलधन दिया हुआ है कितना, देखिए तीन हजार, मूलधन तीन हजार दिया हुआ है। इसके बाद फिर देखिए दर, दर मतलब रेट दिया हुआ है पांच प्रतिशत। उसके बाद देखिए समय कितना दिया हुआ है, वर्ष कितना दिया हुआ है, यहां पर लिखेंगे समय दिया हुआ है ढाई वर्ष, एक ढाई वर्ष। क्लियर है? दो पूर्णांक एक बट्टे दो वर्ष। इसको थोड़ा सा अलग तरीके से बनाना पड़ेगा हम लोग को। क्लियर है? तो सबसे पहले देखिए यहाँ पर ढाई वर्ष है, ढाई मतलब दो साल प्लस आधा साल, यही होता है ना ढाई साल, या ढाई रुपया भी कैसे होता है, दो रुपया जोड़ आधा रुपया, तो इसी को बोलते हैं ढाई साल। पहले हम लोग क्या करेंगे यहाँ पर देखिए दो साल का निकाल लेंगे, फिर आधा साल का मतलब छह माह का साधारण ब्याज निकाल लेंगे और दोनों को जोड़ देंगे, आंसर आ जाएगा। तो चलिए बनाते हैं। अभी हम लोग सिर्फ दो वर्ष के लिए कर रहे हैं, क्लियर है ना। तो यहाँ पर हम लोग जब लिखेंगे फॉर्मूला तो बस दो वर्ष के लिए यूज करेंगे हम लोग। यहाँ पर सबसे पहले फॉर्मूला होता है मिश्र धन बराबर मूल धन गुना एक जोड़ दर बटे एक सौ। क्लियर है, अभी एक सौ लिख रहे हैं। यहाँ पर देखिए वार्षिक संचित होता है इसलिए अभी एक सौ लिखेंगे, और यहाँ पर देखिए एन ऊपर होता है। क्लियर है, अभी एन के स्थान पर फिर सिर्फ दो लिखेंगे। यहाँ पर देखिए ढाई है लेकिन दो लिखेंगे क्योंकि हम लोग अभी सिर्फ दो का निकाल रहे, फिर आधा साल का बाद में निकालेंगे। तो चलिए अब इसको बनाते हैं हम लोग। मूलधन कितना है देखिए तीन हजार, तीन हजार गुना एक जोड़ दर कितना है देखिए पांच बटे एक सौ। फिर यहाँ पर एन, एन कितना है देखिए सिर्फ दो साल के लिए निकाल रहे हैं हम लोग, ठीक ना, दो लिखेंगे यहाँ पर। इसको सॉल्व करते हैं। अब ये कट रहा है तो काट देते हैं इसको। सबसे पहले हम लोग पांच एक पांच, पांच दुना दस और एक जीरो है इसको लिख देंगे तो बीस हो जाएगा। तो इसको साफ साफ लिखते हैं तीन हजार गुना एक जोड़, यहाँ पर देखिए एक बटे बीस ब्रैकेट बंद, फिर ऊपर दो है। क्लियर है, स्टेप बाय स्टेप एकदम क्लियर करते चलना है। फिर यहाँ पर देखिए तीन हजार है गुना, यहाँ पर भिन्न का जोड़ बन गया, क्लियर है ना। इसके नीचे एक है, बीस और एक एलसीएम कितना हो जाएगा बीस हो जाएगा। फिर एक का पढ़ा बोलेंगे क्या में बीस आता है बीस, बीस को फिर से एक से गुना करेंगे तो बीस हो जाएगा। जोड़ ये वाला जोड़ है, फिर एक यहाँ पर एक है ना, फिर यहाँ पर क्या है देखिए बीस, बीस का पढ़ा बोलेंगे क्या बार में बीस आता है एक बार में, तो एक को हम लोग एक से गुना करेंगे तो एक हो जाएगा, ब्रैकेट बंद, फिर ऊपर देखिए घात में कितना है दो। फिर इसको सोल्व करते हैं हम लोग, तीन हजार गुना यहाँ पर देखिए तीन हजार गुना, फिर यहाँ पर बीस में एक जोड़ेंगे तो इक्कीस हो जाएगा बटे बीस ब्रैकेट, फिर यहाँ पर देखिए घात में कितना है दो, दो लिख देंगे। अभी इक्कीस बटे बीस को दो बार लिखेंगे गुना देकर, क्लियर है। तीन हजार गुना इक्कीस बटे बीस गुना इक्कीस बटे बीस, क्लियर है। तो यहाँ पर देखिए ये जीरो और ये जीरो कट गया, फिर ये जीरो और ये जीरो कट गया, क्लियर है। इसको हम लोग साफ साफ लिखते हैं। यहाँ पर थोड़ा सा लंबा मैथ दिख रहा है बट लंबा है नहीं, क्लियर है ना। बस एक बार समझ जाइएगा तो बहुत ईजी है। अब इक्कीस इक्कीस को गुना करेंगे कितना होगा चार सौ इकतालीस बटे दो दुना चार, क्लियर है। अब हम लोग क्या करेंगे, काट देते हैं इसको दो से, दो दुना चार, फिर दो पंद्रह का तीस हो जाता है। क्लियर है? अब इसको हम लोग साफ साफ लिखते हैं यहाँ पर पंद्रह गुना चार सौ इकतालीस बटे दो। क्लियर है? अब इसको हम लोग गुना कर देंगे, पंद्रह को चार सौ इकतालीस से गुना करेंगे तो हमारे पास आ जाएगा छह हजार छह सौ पंद्रह, फिर बट्टे यहाँ पर देखिए दो है, दो को लिख देंगे। फिर देखिए यहाँ पर हम लोग अभी इसको काट देंगे, ठीक ना, भाग दे देंगे दो से। तो अगर दो से भाग देते हैं तो हमारे पास बच जाएगा, चलिए काट ही देते हैं, दो एका दो, दो तिया छः, दो तिया छः, क्लियर है। यहाँ पर देखिए एक है तो इसके लिए जीरो लगाना पड़ेगा, फिर पांच को भी लेंगे यहाँ पर हम लोग, तो दो सत्ते चौदह, क्लियर है, दो सत्ते चौदह होता है। उसके बाद एक बच गया, पॉइंट लगाएंगे, जीरो लगाएंगे, फिर दो पच्चे दस, तो इस तरह तीन हजार तीन सौ सात दशमलव पाँच इतना रुपया है, सिर्फ दो साल के लिए है। क्लियर है। अभी फिर हम लोग देखिए, हम लोग यहाँ पर दो साल के लिए निकाल लिया, अभी आधा साल के लिए हम लोग साधारण ब्याज निकालेंगे। तो चलिए साधारण ब्याज का फॉर्मूला लिखते हैं यहाँ पर हम लोग, साधारण ब्याज, क्लियर है। यहाँ पर लिखेंगे हम लोग आधा वर्ष, क्लियर है, आधा वर्ष के लिए साधारण ब्याज, साधारण ब्याज, क्लियर है, बराबर मूलधन, फॉर्मूला होता है ये मूलधन गुना दर गुना समय बट्टे एक सौ, क्लियर है। अब हम लोग यहाँ पर मान रखते हैं, देखिए बराबर, क्लियर है, मूलधन। अभी यहाँ पर मूलधन हमारा पहले वाला मूलधन नहीं रहेगा, ये मूलधन बन जाएगा, क्लियर है, तीन हजार तीन सौ सात दशमलव पांच, ये अभी हमारा मूलधन बन जाएगा। इसको ध्यान देना है, मूलधन पहले वाला नहीं लिखना है, ये होगा अभी। तो तीन हजार तीन सौ सात दशमलव पांच गुना दर तो वही रहेगा, पांच प्रतिशत ही रहेगा, क्लियर है, पांच गुना फिर समय अभी आधा साल के लिए है ना, तो आधा साल बट्टे एक सौ, क्लियर है। फिर इसको हम लोग सोल्व करेंगे तो आंसर आ जाएगा। सबसे पहले हम लोग यहाँ पर जो पॉइंट दिया हुआ है इसको पॉइंट हटा लेते हैं। पॉइंट हटाने के लिए क्या करते हैं, तीन हजार तीन सौ सात, फिर पांच लिखेंगे, यहाँ पर पॉइंट हट जाएगा, पॉइंट फिर डायरेक्ट नीचे आ जाएगा। देखिए पॉइंट के बाद कितना संख्या, एक संख्या, इसलिए एक जीरो, क्लियर है। फिर गुना नीचे एक सौ है, एक सौ को लिखेंगे और बाकी जो का त्यों उतार देंगे। गुना यहाँ पर पांच है, फिर गुना ऊपर एक है और नीचे गुना दो है, क्लियर है। ये वाला दो यहाँ आ गया, एक यहाँ पर है। अब इसका हम लोग सोल्व करेंगे। देखिए काटते हैं, पाँच एका पाँच, पाँच दूना दस, क्लियर है। उसके बाद यहाँ पर भी हम लोग इसको भी काट देते हैं। देखिए मैं रेड कलर यूज कर रहा हूँ, पाँच से पाँच दूना दस, क्लियर है, एक जीरो बच गया है यहाँ पर। फिर यहाँ पर पाँच से काटेंगे, पाँच छक तीस, फिर यहाँ पर पाँच छक तीस, उसके बाद सात बच गया है, पाँच एका पाँच, उसके बाद दो बच गया है तो इधर पच्चीस हो गया है, पाँच पच्चे पच्चीस, क्लियर है, ऊपर का कट गया। उसके बाद फिर अभी हम ब्लू कलर से पहचान में आएगा, पाँच से ही काटते हैं, पाँच चौके बीस, फिर देखिए यहाँ पर पाँच एका पाँच, फिर एक बच गया है तो इधर सोलह हो गया, पाँच तिया पंद्रह, एक बच गया यहाँ पर ग्यारह हो गया, पाँच दूना दस, फिर एक बच गया इधर जाकर पंद्रह हो गया, पाँच तिया पंद्रह, ये भी कट गया, क्लियर है। अब इसको हम लोग साफ साफ लिख लेते हैं नीचे। यहाँ पर देखिए एक हजार तीन सौ तेईस, एक हजार तीन सौ तेईस और ऊपर कुछ नहीं है बटे, यहाँ पर देखिए दो चौके आठ, आठ दूना सोलह, क्लियर है, सोलह बच गया। अब इसको हम लोग भाग देंगे, एक हजार तीन सौ तेईस को सोलह से भाग देंगे तो हमारे पास बच जाएगा बिरासी दशमलव सिक्सटी नाइन, क्लियर है, eighty two point sixty nine इतना रुपया आएगा। तो देखिए ये बस आधा साल के लिए है, मतलब ये छह महीना के लिए है, क्लियर है। तो हम लोग को पूरा का पूरा दोनों को जोड़ देना पड़ेगा, क्लियर है। तो यहाँ पर लिखेंगे हम लोग कुल, कुल मिश्र धन का राशि, कुल मिश्र धन का राशि बराबर, पहले हम लोग कितना निकाले थे देखिए यहाँ पर तीन हजार तीन सौ, तीन हजार तीन सौ सात दशमलव पाँच, तीन हजार तीन सौ सात दशमलव पाँच, क्लियर है। यहाँ पर लिख लिया मैंने जोड़। उसके बाद देखिए यहाँ पर आधा साल का है six eighty two point sixty nine, clear है। दोनों को जोड़ देंगे तो हमारे पास दोनों का योगफल हो जाएगा तीन हजार तीन सौ नब्बे दशमलव उन्नीस, क्लियर है। ये हो गया हमारा आंसर, ये हमारा मिश्र धन है, क्लियर है। अभी हम लोग निकालेंगे चक्रवृद्धि ब्याज, चक्रवृद्धि ब्याज, चक्रवृद्धि ब्याज बराबर होता है, देखिए यहाँ पर मिश्र धन माइनस मूल धन, क्लियर है। फिर बराबर मिश्र धन कितना है टोटल, देखिए तीन हजार तीन सौ नब्बे दशमलव एक नौ माइनस मूलधन, मूलधन कितना दिया हुआ था सबसे ऊपर तीन हजार, क्वेश्चन में तीन हजार दिया हुआ था, तीन हजार। इसको हम लोग सोल्व करेंगे, यहाँ पर पॉइंट है, इसको सोल्व करेंगे तो हमारे पास बच जाएगा तीन सौ नब्बे दशमलव एक नौ रुपया। क्लियर है? तो ये भी हो गया हमारा आंसर। पहला आंसर यहाँ पर है और दूसरा आंसर यहाँ पर है। तो आई होप आपको वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया होगा तो वीडियो को लाइक कीजिए। इस वीडियो में हम लोग Jcert 8 क्लास का चैप्टर नाइन दशमलव कितना है, नाइन दशमलव थ्री, क्लियर है, नाइन पॉइंट थ्री का सेकंड नंबर कंप्लीट किए हैं। और वीडियो को अपने दोस्तों के साथ, अपने क्लासमेट के साथ जरूर शेयर करें। और अभी तक आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि इस चैनल पर मैं Jcert का सारा सोल्यूशन अपलोड करते रहता हूँ। Thank you for watching my video. Have a good day.